कैसे हैं आप सब? आप सभी का welcome है मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, आज की जो मेरी रेसिपी है ये काफ़ी यम्मी, Juicy, Creamy और ज़बरदस्त होने वाली है। और सबसे अच्छी बात कि ये बहुत ज़्यादा healthy है और क्विक से जल्दी जल्दी से तैयार होने वाली रेसिपी है। यूँ कहूँ कि लगभग 2 मिनट लगेंगे और इसमें बहुत सारी अच्छी बातें होने वाली है। मेरे साथ वीडियो में बने रहें। और सबसे पहले मैं बहुत बहुत thanks कहना चाहूँगी, आप सभी का शुक्रिया कहना चाहूँगी कि आप सभी ने मेरे प्रीवियस वीडियो को बहुत लाइक किया, बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट्स किए। और जो मेरे चैनल में नए हैं उनसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को subscribe करें और बेल को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस फ़ौरन मिल जाए। चलते हैं इंग्रेडिएंट्स की तरफ। ये है ब्राउन ब्रेड। ब्रेड तो हम डेट देख कर ही लेते हैं फ्रेंड्स, पर इस तरह से भी चेक किया जा सकता है। मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ पर ये नहीं बिखर रहा, यानी फ्रेश है। और मुझे बिल्कुल फ्रेश ब्रेड चाहिए तभी टेस्ट आएगा। ये मैं कुछ कहना चाहती हूँ, इसलिए मैंने दो तरह के ब्रेड रखे हैं। ये है ब्राउन ब्रेड यानी आटे वाली ब्रेड और वो है मैदे वाली ब्रेड। तो प्लीज़ प्लीज़ मैदे के प्रोडक्ट्स को, मैदे के ब्रेड को जहाँ तक हो सके अवॉइड करें। बच्चों को भी आदत डालें इस तरह से और आटे की प्रोडक्ट की आदत डालें। धीरे धीरे फिर पसंद आने लगता है। बस ज़रा हमें ट्राई करते रहना चाहिए क्योंकि मैदा हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, बहुत नुकसान होता है। ये है इंग्रेडिएंट्स। फ्रेश paneer है पैकेट वाली, प्याज है, खीरा है, गाजर है, Juicy लाल लाल सा हमारा टमाटर, धनिया की पत्ती, मेयोनीज़ और टोमेटो सॉस। ये सारा सीजनल वेजिटेबल्स लिया है मैंने। सीजनल वेजिटेबल्स की बात हो या फ्रूट्स की, हमें ज़्यादा से ज़्यादा लेनी चाहिए। बच्चों को भी इसकी आदत डालनी है हमें इस तरह से। और चलिए अब तैयारी शुरू कर लूँ कि मैंने सारा कुछ कट कर लिया स्लाइस में इस तरह से। सिर्फ हमें गाजर को स्लाइस नहीं करना, इस तरह से चॉप्ड करना है। इस बात का ख्याल रखें। अगर स्लाइस में हम डालेंगे तो बाइट करते ही वो बिखर जाएगा, इसलिए गाजर को ध्यान में रखें कि वो चॉप्ड होगा। बाकी सारा कुछ तो सॉफ्ट है, खाने में बहुत आसानी से कट होता है। स्लाइस में सिर्फ हमें सब कुछ डालना है, गाजर को चॉप्ड कर लें। और चलिए अब तैयारी करती हूँ। धनिया की पत्ती को चॉप्ड कर लें, आप चाहें तो इसकी हरी चटनी डाल लें। मेरी काफ़ी प्रीवियस वीडियोस हैं हेल्थ से रिलेटेड, healthy रेसिपीज़ हैं काफ़ी, उसे भी आप देखें। इस तरह से मैं डाल रही हूँ गाजर, खीरा, टमाटर, प्याज।
ये काफ़ी खूबसूरत सा कलर है गाजर, यम्मी यम्मी सा, बच्चे भी ना नहीं कहेंगे। इस तरह से किसी रूप में ट्विस्ट करके हमें ट्राई करते रहना चाहिए ताकि उनकी भी आदत हो वेजिटेबल्स खाने की, वरना बच्चे तो अक्सर आनाकानी करते हैं। ये बहुत ही फ्रेश paneer है जिसे मैं स्लाइस कर रही हूँ। paneer भी बहुत अच्छा है हमारे हेल्थ के लिए। और इस तरह से लेयर देते जाएं, इसे स्प्रेड कर लें। और ये जो सॉस है दोनों केचप और मेयोनीज़, ये हमारे <laughs> sandwitch की जान है यूँ कहूँ। इसे ज़्यादा डालें ताकि ये Creamy और Juicy लगे। बच्चे बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं इस तरह की sandwitch. मैं सारा sandwitch इस तरह से बस तैयार करते जाऊंगी। बहुत फटाफट तैयार होती है, आपके पास टाइम कम है तो बहुत अच्छा ये नाश्ता है। ब्रेकफास्ट में दें, डिनर में दें, लंच में दें। अभी बच्चे बड़े सब घर पर हैं, ना स्कूल है ना ऑफिस है, वरना लंच बॉक्स के लिए काफ़ी अच्छा नाश्ता होता। और इस तरह से देखें, ये देखने में भी ज़बरदस्त है पर खाने में तो इससे कई गुना ज़्यादा यम्मी और Juicy है। इस तरह से प्रेस ज़रूर कर लें लास्ट में ताकि ये सेट हो जाए। मेरी एक सिस्टर ने भी मुझसे रिक्वेस्ट किया है कि उसकी 2 साल की बेटी है, उसके लिए कुछ healthy सा नाश्ता बताऊं। ये उसके लिए काफ़ी अच्छा होगा। और 2 साल, 3 साल, 4 साल के बच्चे या बड़े, हम सब भी इसे एंजॉय करें। सारे एज के लोग इसे खा सकते हैं। काफ़ी हल्का नाश्ता है, sandwitch हल्का है पर काफ़ी देर तक पेट भरा भरा सा लगता है, क्योंकि काफ़ी एनर्जेटिक, इसमें सारी इंग्रेडिएंट्स जो है काफ़ी healthy है। जैसे सारे मिल्क प्रोडक्ट्स में हमें प्रोटीन मिलता है, जिसके लिए यहाँ हमारा paneer हो गया। उसी तरह से गाजर में विटामिन ए, खीरा में मिनरल्स, टमाटर में विटामिन सी और गेहूँ यानी ब्रेड में हमारा कार्बोहाइड्रेट है जो बॉडी में जाकर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। और इसी तरह से प्याज में इम्यूनिटी सिस्टम हमारा स्ट्रांग होता है। तो इस तरह से सारी चीज़ें जो हैं healthy हैं, इसलिए अपनी 2 साल की बेटी हो या बड़े बच्चे हों या दादा दादी हों, मम्मी पापा, सारे लोग इंजॉय करें मेरे घर में। ये चाय बिल्कुल ज़बरदस्त, अगर sandwitch के साथ चाय हो जाए तो फिर क्या बात है। और काफ़ी पहले मैंने बेटे को sandwitch दिया है, मैं वीडियो शूट कर रही थी, इसलिए स्टडी के दौरान कुछ ना कुछ बच्चों को इस तरह से देना होता है। तो मैं निकाल रही हूँ चॉकलेट, साथ में थोड़ा आलमंड दे दूँगी, काफ़ी ज़बरदस्त टेस्ट हो जाता है इस तरह से। तो हेल्थ के लिए भी अच्छा हो जाता है, healthy भी बच्चे फील करते हैं और इन्जॉय भी करते हैं कि <laughs> मम्मी के तरफ से कुछ ना कुछ मिलते रहे। तो फिर ऑनलाइन अभी क्लासेस है तो काफ़ी अच्छा हो जाता है। इस तरह से बच्चों को कुछ ना कुछ healthy ज़रा ट्विस्ट करके, ज़रा नया नया सा ट्राई करके हमें देते रहना चाहिए, ताकि उनको फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, नट्स और ड्राई फ्रूट्स सब कुछ मिलता रहे।
तो ये जो sandwitch है ये भी देते रहें बच्चों को, बड़ों को, सभी को। ये बिल्कुल माउथ मेल्टिंग sandwitch है, मुंह में डालते ही बिल्कुल घुल जाएगा। काफ़ी यम्मी Juicy है। healthy होते ही हमें लगता है healthy का नाम आते ही कि बोरिंग कुछ होगा, <laughs> पर ये बोरिंग नहीं है, काफ़ी ज़बरदस्त है। यकीन करें, ज़रूर ट्राई करें। और ये मैंने कट कर लिया है, देखें कितना Juicy यम्मी कलरफुल है। बच्चों को इस तरह से वेजिटेबल्स मिलेगी। तो अगले वीडियो में फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत ख्याल रखें।